मैं कुछ नहीं बोलूंगा आज आप जज़ करेंगे दोनों थार में से कौन सी जादा अच्छी लग रही है Welcome back friends, my name is Tanvir from Vigato Accessories वाशी नभी मुंबई आज आने का purpose कुछ different था, ये थार raw है जो showroom से आई है ये modified by the Vigato Accessories है आज difference भी बताना था, आज आप लोगों को ये भी बताना था कि modification क्यों जरूरत है modification क्यों किया जाता है, मैं जो हर वक बोलता हूँ stand out आना चाहिए किस तरीके से आता है, जो आज मुझे बताना है आपको ये थार showroom से आई है, ना grill change की है, ना headlight change की है और ना ही bumper को हमने black color किया हुआ है, आप देख सकते हैं इसके अंदर, ये raw थार है और ये modified थार है, इसमें grill change की हुई है, headlight change की है, projector fork lamps लगाए है लेकिन जो bumper है, जो front profile है, उसे जो full black color का हमने किया हुआ है, आप stand out देख सकते हैं दोस्तों ये चीज में अगेन अभी मैं नजदीक से बताना चाहूंगा दोस्तों, ये car में पूरा हमने PPF coating की हुई है, जो self healing के साथ आती है ये जैसे मैं नाखुन बगेरा, मतलब कुछ भी आप बोल सकते हैं, नाखुन तो छोड़िये, जो कपलों के निशान्स आते हैं, जो road पर जब हम चलते हैं, जो stone tea है, बिलकुल भी इसमें होने का chances नहीं है the safety of our car गरवारी की PPF की हुई है, ये car में PPF नहीं की हुई है, अभी है नवी है मैं scratch तो नहीं मार सकता हूँ, लेकिन अगर मैं नाखुन या कुछ करूँगा तो scratches आएंगे, ये difference है, अभी ये रौथार है, इसमें interior कुछ भी हमने upgrade किया ही नहीं है दोस्तों, आप देख सक सकते हैं, check out कर सकते हैं, ना हमने carbon किया है, ना sparkling किया है, ना door padding की हुई है, ना ही seat covers लगाए हुए है हमने, ये raw थार है, अभी मैं आपको बताऊँगा कि modified थार किस तरीके से होती है, the wow factor, the modified थार है, door paneling की finishing देखिए, sparkling की finishing work आप देख सकते हैं, दोस्तों, steering, just see the finishing of the steering, AC के जो vents है, seat covers है, एक एक इसकी fitment, finishing, matting, मतलब this is the next level upgraded बोल सकते हैं, modified थार बोल सकते हैं, एक अलग ही लग रहा है कि वो कार कैसी है raw और after the modification किस तरीके से लग रही है, एक आज डिफरेंस था, पूरी कार में विकुल की फिलिम हमने इंस्टॉल की है, उसमें नहीं की हुई है, अब डिफरेंस भी चेक कर सकते हैं अंदर बैट के, अब आते हैं the side profile में, जो fenders है, footrest है, उसे full black करने के बाद standout किस तरीके से आता है, रियर में टेल लाइट्स चेंज की हुई है, बंपर हमने अगेन ब्लैक कलर के किये हुई है, जो mat finish के जो fenders और बंपर आते हैं, इसे full black कलर का किया हुआ है, अब चेक आउट कर सकते हैं दोस्तों, अभी यही कार में, fenders, footrest, कुछ भी नहीं की हुई है, हमने black कलर की, आज कुछ different purpose था, modification क्यों की जाती है, इसी के लिए की जाती है, कि standout आना चाहिए हमारी का और जो आ रहा है, और तो आप लोगों को दोनों थार का मैंने live भी बता दिया, कि किस तरीके से, why modification is necessary for the thar, और थार तो अच्छी क अब लगती है, जब वो modified होती है, दोस्तों, तो ये concept, ये video, आपको किस तरीके से लगा है, दोस्तों, मुझे आप ज़रूर बताना, drive safely and thank you friends once again.